नाइनटीन नाइन्टीज़ के bollywood के म्यूज़िक सीन को नदीम श्रवण की जोड़ी ने कम्प्लीटली डोमिनेट किया था। नदीम श्रवण ऑलमोस्ट हर फिल्म का म्यूज़िक दे रहे थे। नदीम श्रवण एक एक दिन में चार चार फिल्मों के लिए म्यूज़िक दे रहे थे। नदीम श्रवण का म्यूज़िक रेडियो पे, सीडी में, डीवीडी में धड़ाधड़ बिक रहा था और नदीम श्रवण से कम्पीट करने वाला कोई भी नहीं था, सिवाय एक म्यूज़िकल जोड़ी के, जिनका नाम था jatinlalit। Jatin-Lalit ऑल्दो नदीम श्रवण जितने सक्सेसफुल तो नहीं थे नाइनटीन नाइन्टीज़ में, but jatinlalit second best musical जोड़ी थी नाइनटीन नाइन्टीज़ की। बहुत सारे डायरेक्टर्स और बहुत सारे प्रोड्यूसर्स के साथ jatinlalit ने कोलैबोरेट किया, specially Dharma productions and Yash Raj productions, जो इंडिया की पिछले बहुत टाइम से नंबर वन और नंबर टू प्रोडक्शन कंपनीज हैं। उनके साथ jatinlalit ने मल्टीपल टाइम्स कोलैबोरेट किया। उनका गाने बहुत हिट हुए। साधना सरगम को ब्रेक देना, अभिजीत भट्टाचार्य को ब्रेक देना और कुमार सानू को उनके शिखर पे बरकरार रखने का क्रेडिट भी jatinlalit को ही जाता है। बट 2006 में फना फिल्म के बाद jatinlalit के बीच में एक बहुत बड़ी खाई खिंचा गई और jatinlalit ने एक साथ कभी भी काम ना करने का फैसला लिया। क्या हुआ था ऐसा जिसकी वजह से jatinlalit की जोड़ी टूट गई और क्यों वो आज तक एक दूसरे से बात नहीं करते हैं भाई होने के बावजूद, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि जतिन पंडित और ललित पंडित एक दूसरे के सगे भाई हैं। दोनों नाइन्टीज़ में खुद ही bollywood में साथ में आए थे हरियाणा से, और दोनों ने चार साल पाँच साल स्ट्रगल करने के बाद 1992 में आई हुई फिल्म खिलाड़ी के साथ अपना पहला ब्रेक पाया bollywood में। खिलाड़ी अब्बास मस्तान की फिल्म थी, अक्षय कुमार की फिल्म थी। वो अब्बास मस्तान के करियर के लिए भी, अक्षय कुमार के करियर के लिए भी और jatinlalit के करियर के लिए भी एक मील का पत्थर साबित हुई। खिलाड़ी का म्यूज़िक सुपर डुपर हिट था और jatinlalit की जोड़ी की बात बन चुकी थी bollywood में। उसके बाद jatinlalit ने जो जीता वही सिकंदर का म्यूज़िक दिया, कभी हाँ कभी ना का म्यूज़िक दिया, राजू बन गया जंकल जेंटलमैन, खामोशी द म्यूज़िकल, इन सब फिल्मों का म्यूज़िक दिया और इन सारी फिल्मों का म्यूज़िक सुपर डुपर हिट हुआ। बट जब दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे कि आई, उस फिल्म ने jatinlalit के फेम को एक अलग लेवल पे ही पहुंचा दिया। उस वक्त jatinlalit को मान लिया गया कि यही नदीम श्रवण के असली राइवल्स हैं। दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे का म्यूज़िक सुपर डुपर हिट हुआ, एक ब्लॉकबस्टर म्यूज़िक था। एंड पाँच साल के बाद एक ऐसे म्यूज़िकल जोड़ी आया था जिसका, जिसका बेस्ट सेलिंग एल्बम उनके नाम पे था एंड वो नदीम श्रवण नहीं थे। 1995 में आए दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे ने बेस्ट सेलिंग एल्बम के मामले में नदीम श्रवण की फिल्म को भी पीछे कर दिया था। उसके बाद jatinlalit ने आगे भी गाने कंपोज किए, यस बॉस, जब प्यार किसी से होता है, कुछ कुछ होता है, सरफरोश, गुलाम, प्यार किया तो डरना क्या, प्यार तो होना ही था और ना जाने कितनी ही साथ ही बड़ी बड़ी फिल्मों के। बट इनका मेन जो इनको लोग जानते हैं वो जानते हैं इनके कोलैबोरेशंस करण जौहर एंड आदित्य चोपड़ा के साथ। दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, ले जाएंगे और कुछ कुछ होता है के लिए तो jatinlalit ने म्यूज़िक कंपोज किया ही था और इसका म्यूज़िक ब्लॉकबस्टर था। बट जैसे ही टू थाउजेंड्स आया वैसे ही bollywood का म्यूज़िक सीन चेंज हो चुका था। प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स ज़्यादा इन्वेंट करना चाहते थे, ज़्यादा इनोवेट करना चाहते थे। नए प्रोड्यूसर्स नए डायरेक्टर्स आए थे, यशराज की कमाल धीरे धीरे आदित्य चोपड़ा संभाल रहे थे और bollywood में ये प्रचलन आ गया था कि सिर्फ एक म्यूज़िक डायरेक्टर पूरी फिल्म का म्यूज़िक नहीं देगा और पूरी फिल्म का म्यूज़िक दो या तीन म्यूज़िक डायरेक्टर्स ही देंगे। इस चीज़ को दे लेकर के jatinlalit बहुत ज़्यादा एप्रीहेंसिव थे। jatinlalit इस आइडिया से बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे कि एक फिल्म का म्यूज़िक दो से तीन म्यूज़िक डायरेक्टर्स अलग-अलग देंगे, बट क्योंकि प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स इंसिस्ट करते थे तो jatinlalit को उससे एग्री करना पड़ता था। उसके बावजूद जतिन जो हैं वो इस बात को बिल्कुल ही एक गलत तरीके से ले रहे थे और वो अपने स्किल पे, अपनी श्रद्धा पे, अपनी सरस्वती माँ के जो आशीर्वाद था म्यूज़िक, उस पे कभी कंट्रीब्यूट नहीं करना चाहते थे और वो चाहते थे कि वो एक फिल्म में एक ही बार कंट्रीब्यूट करें और पूरी श्रद्धा से काम करें। लेकिन जब जतिन को ये पता चला कि साथ में भी लोग काम करेंगे एक ही फिल्म के एल्बम पे, इस चीज़ को लेकर के जतिन खुश नहीं थे। बट उनके भाई ललित पंडित ने उनको कन्विंस कर लिया कि उनको मैनेज करना होगा because producers अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो प्रोड्यूसर पैसा नहीं देगा, और ये चीज़ को लेकर के ललित ने जतिन को कन्विंस कर लिया। उसके बाद इन दोनों की फर्स्ट फिल्म आई जो अर्ली टू थाउजेंड्स में थी, उसका नाम था मोहब्बतें। मोहब्बतें का म्यूज़िक jatinlalit ने भी दिया था और आदेश श्रीवास्तव ने भी दिया था एंड मोहब्बतें का म्यूज़िक एक ब्लॉकबस्टर हुआ था। उसके बाद एक फिल्म आई कभी खुशी कभी गम, जिसका म्यूज़िक तीन लोगों ने दिया था, आदेश श्रीवास्तव, jatinlalit एंड शैलेश संदलिया। jatinlalit का गाना बोले चूड़ियाँ बहुत बड़ा ब्लॉकबस्टर हुआ था। उसके बावजूद जतिन बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे। जतिन और करण जौहर के बीच में कहा सुनी हो गई थी because जतिन ने इंसिस्ट किया था करण जौहर को कि कभी खुशी कभी गम का पूरा म्यूज़िक jatinlalit की टीम ही देगी, बट करण जौहर नहीं माने। फिर से jatinlalit ने, jatinlalit की टीम को ललित ने कन्विंस कर लिया था कभी खुशी कभी गम की सक्सेस पार्टी में और उनको समझाया था कि कैसे चेंजिंग टाइम्स के साथ उनको भी अपने तरीके बदलने होंगे। उसके बाद फिल्म आई हम तुम, जो एक अगेन ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, धर्मा प्रोडक्शंस की फिल्म नहीं थी, वो यशराज चोपड़ा की फिल्म थी। एंड यशराज की फिल्म के लिए अगेन हम तुम के लिए बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी को नवाजा गया jatinlalit को। उसके बाद एक फिल्म आई थी फना। फना का म्यूजिक jatinlalit ने दिया था और उसके दो गाने कंपोज किए थे, एक गाना कंपोज किया था आदेश श्रीवास्तव ने और एक गाना कंपोज किया था शैलेश संदलिया ने। बट उसके बाद jatinlalit ने फना फिल्म के बाद एक दूसरे से एकदम कन्नी काट ली और एक दूसरे से बात भी करना बंद कर दिया। तो बात एक्चुअली ये हुई थी कि फना फिल्म के बाद जतिन, जो जतिन है jatinlalit के, उनको ये पता चल गया था कि ललित एक्स्ट्रा पैसे ले रहे थे करण जौहर से, एक्स्ट्रा पैसे ले रहे थे यशराज से, और वो जतिन को कन्विंस करते थे कि हमें कोलैबोरेट कर लेना चाहिए बाकी म्यूजिक डायरेक्टर्स के साथ किसी एक फिल्म के लिए। एंड ये पैसे ललित चुपचाप ले रहे थे और ललित ने इस बारे में जतिन को कुछ भी नहीं बताया था। jatinlalit का एक ही चार्टर्ड अकाउंटेंट था। जतिन ने चार्टर्ड अकाउंटेंट से ये बात निकलवा ली थी कि ललित को एक्स्ट्रा इनकम आ रही है करण जौहर और आदित्य चोपड़ा से ही। और जब जतिन ने उस चार्टर्ड अकाउंटेंट से बातचीत की, जब उस चार्टर्ड अकाउंटेंट को थोड़ा ग्रिल किया तो उसने बता दिया कि ये पैसे जत-, एक ललित को एक्स्ट्रा इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि वो जतिन को कन्विंस करें कि वो मल्टीपल म्यूजिक डायरेक्टर के साथ एक फिल्म में काम करें। ये चीज़ जब जतिन को पता चल गई तो जतिन को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। उनके सगे भाई से उनको ऐसा लगा कि एक बहुत बड़ा धोखा मिला है एंड उन्होंने ललित को कन्फ्रंट किया। ललित ने सीधे सीधे हाथ खड़े कर लिए। उन्होंने कहा कि ये पैसे उस वजह से नहीं मिले हैं। उन्होंने कहा कि you know friendship ज़्यादा अच्छी है या प्रोड्यूसर्स को ये लग रहा है कि उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है। ये सारे एक्सक्यूजेस दिए बट जतिन बिल्कुल भी नहीं माने। जतिन को ये बात पता चल गई थी कि ललित ने एक्स्ट्रा पैसे लिए करण जौहर और आदित्य चोपड़ा से और जतिन को कन्विंस करने की कोशिश की कि वो मल्टीपल म्यूज़िक डायरेक्टर के साथ काम करें और किसी भी चीज़ को लेकर के करण जौहर या आदित्य चोपड़ा को कन्फ्रंट ना करें। और ये बात jatinlalit के बीच में एक एक ऐसा इशू साबित हुई जिसको वो लोग सॉल्व नहीं कर पाए। बाद में दोनों ने अलग अलग जाने का फैसला ले लिया एंड आज तक दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते हैं, एक दूसरे के साथ किसी इवेंट पे भी नहीं दिखते हैं, दोनों के बच्चे भी एक दूसरे से बात नहीं करते हैं। 2011 में दोनों साथ में आने की कोशिश ज़रूर किए थे बट उसके बावजूद इन दोनों के बीच में कोई भी रिकन्सिलिएशन हो नहीं पाया है। जतिन ने ललित के ऊपर बाद में आरोप भी लगाया कि उन्होंने एक्स्ट्रा पैसे लिए, म्यूज़िक डायरेक्टर फिल्म प्रोड्यूसर्स थे और जतिन को कन्विंस करने की कोशिश की कि वो अपने आर्ट फॉर्म के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करें एंड ये चीज़ उनको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। ललित ने बाद में माफ़ी भी मांगने की कोशिश की बट ये इशू एक इतना बड़ा इशू साबित हो गया जिसकी वजह से दोनों अलग अलग रास्ते पे ही चले गए।